लाइफ में हर कोई स्ट्रगल करता है, किसी का स्ट्रगल थोड़ा होता है तो किसी का बहुत ज़्यादा होता है। तो स्ट्रगल करने के बाद जो कामयाबी हासिल होती है उसे कहते हैं Sapna Choudhary. जी हाँ दोस्तों, Sapna Choudhary ने बचपन से ही काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल किया था। आपको बता दें कि जब Sapna Choudhary ने अपनी लाइफ की कुछ ऐसे संघर्षों के बारे में जनता के साथ शेयर किया था, जब जनता ने भी उन्हें खूब प्यार दिया था। दोस्तों आपको बता दें कि इस वक्त Sapna Choudhary मीडिया की सुर्खियों में बनी हुई हैं। वैसे तो Sapna Choudhary को हमेशा ही फैंस खूब पसंद करते हैं। ज़्यादातर Sapna Choudhary को तब याद किया जाता है जब किसी के घर में पार्टी या फंक्शन हो, पर इस बार Sapna Choudhary को मीडिया की सुर्खियों में इसलिए जगह मिली है क्योंकि इस वक्त Sapna Choudhary का एक ऐसा विवादित एक ऐसा विवादित बयान सोशल मीडिया के जरिए वायरल हो रहा है, जिसके बारे में सुनकर खुद Sapna Choudhary के फैंस भी हैरान हैं। हालांकि Sapna Choudhary ने इसके बारे में सोशल मीडिया के जरिए सफाई दे दी है, पर फिर भी फैंस ये जानने के लिए उत्सुक हैं कि आखिर फैंस के साथ सपना ने इतना बड़ा धोखा क्यों किया। आपको बता दें कि एक वक्त था जब Sapna Choudhary काम की तलाश में इधर-उधर भटक रही थी। शायद तभी एक क्लाइंट से बातचीत करने के लिए Sapna Choudhary ने एक होटल में कमरा बुक किया था और वहीं पर कुछ पुलिस की रेड पड़ी और Sapna Choudhary को रंगे हाथों पकड़कर Sapna Choudhary का नाम Sapna Choudhary का नाम कॉल गर्ल्स की लिस्ट में शामिल कर दिया गया था और उसी वीडियो को एक बार फिर से सोशल मीडिया के जरिए वायरल किया जा रहा है। हालांकि Sapna Choudhary ने इस बात को क्लियर कर दिया है कि ऐसा ना उन्होंने कभी कुछ किया था और ना ही वो ऐसा करने के बारे में कभी सोच सकती हैं। हालांकि इस वक्त Sapna Choudhary एक वैवाहिक जीवन गुजार रही हैं और वो अपने वैवाहिक जीवन से काफ़ी खुश हैं। अभी हाल फिलहाल में ही सपना ने एक बेबी बॉय को जन्म भी दिया है। दोस्तों अगर आप भी Sapna Choudhary के फ़ैन हैं तो इस वीडियो को लाइक और इसे शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि Sapna Choudhary के बारे में ऐसे विवादित बयान तो आते ही रहते हैं। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से जो कुछ भी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दी है वो हमें सोशल मीडिया के माध्यम से प्राप्त हुई है। इस बात में कितनी सच्चाई है इसका पुष्टिकरण हमारा चैनल नहीं करता है और ना ही किसी भी तरीके की अफवाहों को फैलाना हमारे चैनल का उद्देश्य है। आपका कीमती समय देने के लिए हमें धन्यवाद।